अस्सलाम वालेकुम और रहमतुल्लाहि बरकातहू। मैं माउल मुअल्लिम शेख सलीम शेख मजीद, मिल्लत हाई स्कूल नाचनखेड़ा। प्यारे बच्चों, आज हम Urdu बाल भारती जमात हश्तुम की गज़ल नंबर 1 पढ़ेंगे। Urdu शेरी असनाफ में गज़ल की खास अहमियत है। गज़ल का हर शेर अपने आप में मुकम्मल और मानी व मफहूम के एतबार से दूसरे शेरों से जुदागाना होता है। गज़ल की एक मखसूस हैयत होती है। इसमें मतला, हुस्न मतला, काफिया और रदीफ वगैरह की खास अहमियत होती है। पहला शेर मतला कहलाता है, जिसके दोनों मिसरों में काफिये की पाबंदी होती है। आखिरी शेर में शायर अपना तकल्लुस इस्तेमाल करता है। इस शेर को मक्ता कहते हैं। अब शायर का तारुफ। डॉक्टर मोहम्मद इकबाल 9 नवंबर 1877 को सियालकोट में पैदा हुए। उनके वालिद का नाम शेख नूर मोहम्मद था। उन्होंने इब्तिदाई तालीम मिशन स्कूल, मिशन कॉलेज सियालकोट से हासिल की। आला तालीम लाहौर और विलायत से हासिल की। जर्मनी से डॉक्टरेट और लंदन से बैरिस्टरी की सनद ली। इनकी शायरी का आगाज कॉलेज ही के जमाने से हो गया था। अल्लामा इकबाल ने Urdu शायरी को एक नया रंग व आहंग अता किया। उन्होंने अहले मशरिक के सोए हुए जहनों को जगाने और उन्हें जिंदा कौम बनाने का फरीजा अंजाम दिया। इसीलिए उन्हें शायर मशरिक भी कहते हैं। उन्होंने Urdu के साथ साथ फारसी में भी शायरी की। Urdu में उनके 4 मजमुए बांगे दिरा, बारे जिब्रील, ज़रबे कलीम और अरमगाने हिजाज के अलावा फारसी में जावेदनामा, पयाम मशरिक, इसरार खुदी और रमूज़ बेखुदी शाये होकर मकबूल आम हुए। 21 अप्रैल 1938 को अल्लामा इकबाल इस दारे फानी से कूच कर गए।